नमस्कार, मैं शिवांगी, आप देख रहे हैं JMD Khabar. Ghaziabad के हर्षा हॉस्पिटल के डॉक्टर बीपी त्यागी ने जानकारी देते हुए बताया है कि गाजियाबाद में देश का पहला Harpriz सिंपलेक्स वायरस पाया गया है, जो कि एक मरीज के नाक में पाया गया है। उन्होंने आगे कहा कि अगर इलाज कराने में देरी होती है तो ये कोरोना वायरस से भी ज्यादा घातक साबित हो सकता है। डॉक्टर बीपी त्यागी ने बताया कि ये वायरस जिनकी इम्यूनिटी कमजोर होती है और साथ ही दूसरी बीमारियों से ग्रसित होते हैं, जिनको कोरोना वायरस हो चुका है, उसी में से एक गाजियाबाद के मोदीनगर के रहने वाले विवेक त्यागी को ये वायरस हुआ है, जिसका इलाज लगातार अस्पताल में किया जा रहा है। हालांकि इसका इलाज भी बेहद महंगा होता है, लेकिन ये देश का पहला केस है और दवाइयां भी हमारे पास हैं, इसलिए इनका इलाज संभव है। लेकिन लोगों को जागरूक होने की ज़रूरत है, क्योंकि जो कोरोना वायरस से ठीक हो रहे हैं उन लोगों को इस तरह की बीमारी होने का पूरा खतरा बना हुआ है।
हमारे हॉस्पिटल में एक केस आया है, वो बिल्कुल फंगस से मिलता जुलता केस था, जो पोस्ट कोविड फंगस हमारे पास आ रहे हैं, लेकिन उसको हाई ग्रेड फीवर था और उसको सारे जो साइन सिम्टम थे वो गर्दन तोड़ बुखार के थे, जिसको हम मेनिंजाइटिस या एंसेफेलाइटिस बोलते हैं। जब हमने उसका टेस्ट किया, फिजिकली हमें उसका साइन मेनिंजाइटिस एंसेफेलाइटिस से मिलता हुआ लगा, लेकिन जब हमने एंडोस्कोपी किया तो नाक में बिल्कुल फंगस जैसे सिम्टम थे। वो जो हमें वाइट फंगस और black fungus में मिल रहा है वही सिम्टम सब उसमें थे। जब हमने उसके टिश्यू को जांच के लिए भेजा तो उसमें हिस्टोपैथोलॉजिस्ट ने रिपोर्ट किया कि ये हर्पीज सिम्प्लेक्स है। हर्पीज सिम्प्लेक्स एक इस तरह का वायरस होता है जो इम्यूनिटी कम होने पे हम किसी को भी लग सकता है।
फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए JMD Khabar के साथ। नमस्कार।